हेलो एवरीवन, आज की हमारी किड्स स्पेशल रेसिपी है Chicken Nuggets. यहाँ पे हमने 450 ग्राम्स चिकन लिया है, उसे हमने ginger garlic paste, salt and water में बॉईल कर लेके श्रेड्स करना है। उसमें हम ऐड करेंगे two eggs, three fourth teaspoon garlic powder, one teaspoon black pepper powder, three fourth teaspoon onion powder और one teaspoon mix Italian herbs. अगर आपके पास ये ना हो तो आप पिज़्ज़ा हर्ब्स भी यूज़ कर सकते। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जो स्पाइसेस है वो अपने हिसाब से भी आप एडजस्ट कर सकते, कम ज़्यादा। अगर गार्लिक पेस्ट, गार्लिक पाउडर ना हो तो उसकी जगह आप थोड़ा सा गार्लिक पेस्ट यूज़ कर सकते। ऑनियन पाउडर ना हो तो उसे स्किप कर ले। अच्छे से मिक्स होने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे वन कप चेडार चीज़। हम इस चीज़ जो है वो ग्रेजुअली ऐड करेंगे। पहले हमने वन कप ऐड किया था, अभी हम थ्री फोर्थ कप ऐड करेंगे, इसीलिए ताकि वो अच्छे से मिक्स हो। चीज़ भी आप अपने चॉइस का यूज़ कर सकते हैं, इसमें मोज़रेला या mixed, anything of your choice. ये हमारा मिक्सचर रेडी है नगेट्स का। ये बहुत ही ईजी है बनाना। नगेट्स का कोई प्रिसाइज शेप या साइज़ नहीं होती है, जो मर्ज़ी है आप शेप या साइज़ कर सकते। इसमें हमने सॉल्ट नहीं ऐड किया है। द रीज़न इज़ हमारी चिकन में हमने सॉल्ट ऐड किया था और चीज़ भी थोड़ा सॉल्टी होता है। अगर आप सॉल्ट ऐड करना चाहें तो पहले इस पॉइंट पे टेस्ट कर ले। नगेट्स का शेप मोल्ड होने के बाद हम इसे ब्रेड क्रम्स में अच्छे से कोट कर लेंगे। मेक श्योर करें कि ब्रेड क्रम्स अच्छे से कोटेड हो, अदरवाइज़ आपका चीज़ लीक हो सकता है। ब्रेड क्रम्स कोट होने के बाद ये पॉइंट पे आप फ्रीज़ भी कर सकते, जब चाहे आप फ्राई कर सकते। फाइव मिनट्स बाहर रखना है and then you can easily fry it. And cheese की क्वांटिटी इसीलिए हमने ज़्यादा रखी है ताकि जो नगेट्स है वो ड्राई ना हो। अगर आपको जूसी नगेट्स चाहिए, टेक्सचर अंदर से टेंडर चाहिए, सॉफ्ट चाहिए, तो इसके लिए चीज़ की क्वांटिटी ज़्यादा रखना है। And it even acts as a binding agent. और बच्चों को तो चीज़ पसंद ही आता है। हमने एक पैन में ऑयल डाल के हीट कर लिया है। इसमें हम नगेट्स ऐड करेंगे और इसे फ्राई होने देंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। एक साइड से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब हम इसे टर्न कर लेंगे। ये बच्चे बहुत इंजॉय करते हैं। आप इनको टिफ़िन में दे सकते एंड टी टाइम स्नैक्स हो सकता है। ये दोनों साइड से हमारे नगेट्स गोल्डन और क्रिस्पी हो चुके। अभी हम इसे बाहर निकाल लेंगे। और ये बहुत ही ईजी है बनाना। अगर आपको हमारी ये नगेट्स की रेसिपी अच्छी लगी तो do like, share and subscribe. Thank you, bye.